तो देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले सवाल को देखोगे इसमें, तो अगर तुम बात करोगे इस वाले क्वेश्चन में, तो ये कहते हैं velocity time body moving straight line है, distance and displacement in first six second. तो अगर फर्स्ट सिक्स सेकेंड में क्या होता है, अगर तुम देखोगे velocity-time graph, ये, ये इधर वेलोसिटी दिया है, इधर वेलोसिटी दिया है और इधर टाइम टी दिया है। तो अगर वेलोसिटी और time t moving displacement and distance first six second, तो फर्स्ट सिक्स सेकेंड यहाँ थे। तो देखो वी टी ग्राफ, जब कभी भी हम वी टी ग्राफ पढ़ते हैं, ये रहा अपना वी टी ग्राफ, ठीक है, और ये अगर इधर वेलोसिटी भी है, इधर टाइम टी है, तो velocity-time graph, ये जो एरिया ए वन है और ये एरिया इधर माइनस नीचे माइनस भी है, ये एरिया ए टू है और ये एरिया रेक्टेंगल का ए थ्री है। तो इससे डिस्टेंस जो होता है, डिस्टेंस जो होता है एरिया विदाउट साइन, मतलब A one plus A two plus A three distance देगा। और जो displacemen होता है बच्चों, displacemen उसकी जो वैल्यू होती है वो होती एरिया विद साइन। तो ए वन पॉजिटिव है, ए टू निगेटिव है, ए थ्री पॉजिटिव है। तो ये वाली जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर अप्लाई होगी। तो अगर मैं पहले पहले मैं डिस्टेंस निकालूँ इसका, सबसे पहले क्या पूछा, displacemen. तो displacemen इस इक्वेशन से तुम देखोगे तो एरिया ले लो विदाउट साइन। तो अगर displacemen देखोगे एरिया विदाउट साइन, तो यहाँ से ये जो एरिया जाएगा फोर मल्टीप्लाइड बाई टू, तो ये area four multiplied by two और ये एरिया ये एरिया आ जाएगा टू, ये area one two, two multiplied by two, तो ये minus two multiplied by two, ये एरिया प्लस, और ये यहाँ से देखोगे यहाँ से तो ये टू मल्टीप्लाइड बाई टू, ये area two multiplied by two, तो ये टू मल्टीप्लाइड बाई टू यहाँ से ख़त्म हो गया, that is eight metre displacement हो गया। मतलब या तो ए ऑप्शन सही या तो डी सही है, ये दोनों सही नहीं हो सकता displacemen. अगर आप यहाँ से डिस्टेंस देखोगे तो एरिया विदाउट साइन मतलब ये आ जाएगा area four multiplied by two plus two multiplied by two plus यहाँ से टू मल्टीप्लाइड बाई टू, तो ये आ जाएगा eight plus four plus four यहाँ से, तो एट प्लस यहाँ से यहाँ से आठ, that is sixteen, तो यह आ जाएगा सिक्सटीन मीटर। तो सिक्सटीन मीटर मतलब ये है, ये बी ऑप्शन सही है, that is यहाँ से तुम देखोगे ए ऑप्शन सही है। तो thank you, bye bye, take care.